Hello guys, welcome back to my channel, you are watching Technik India. तो यार काफ़ी लोगों का क्वेश्चन रहा है कि हमें लेना चाहिए iPhone 13 या फिर लेना चाहिए हमें iPhone 12 pro, जो कि ऐसे ही दिखता है, 13 pro है ये तो खैर। तो कौन सा लेना चाहिए यार, मतलब ये क्वेश्चन ना काफ़ी ज़्यादा आ गया, तो फिर मुझे लगा let's make a video on that. And Black Friday sale भी आने वाली है, तो उसके अंदर भी डिस्काउंट देखने को मिलेगा 13 पे। तो यार क्या वे करते हैं, कौन सा बेटर है, तो वो मैं आपको आज थोड़ा सा बताने वाला हूँ। और ये वीडियो के अंदर ना देखो सीधी बात है, इट डिपेंड्स अपॉन यू, मतलब एक क्लियर कंक्लूजन नहीं दे सकते क्योंकि दोनों में अपने फ़ायदे और अपने नुकसान है। चैनल में नहीं हो तो कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि मैं करता हूँ सीधी बात, ज़्यादा कर नहीं करता टाइम पास, तो उससे आपका डेफिनेटली फ़ायदा होगा। और ब्लैक फ्राइडे डील्स के लिए फॉलो कर सकते हो मेरा Instagram चैनल, जहाँ पे मैं डील्स को पोस्ट करता हूँ, इंटरेस्टिंग और काफ़ी बढ़िया डील्स को पोस्ट करता हूँ ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो। At the rate Technik India और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यार iPhone 13 और iPhone 12 pro प्राइस की बात करेंगे। सबसे पहले 13 का प्राइस हो सकता है एज लो एज 57, 58, इससे नी-, वो नीचे जाने की मुझे एक्सपेक्टेशन है नहीं ब्लैक फ्राइडे के अंदर। और 12 pro भी आपको मार्केट में कहीं ना कहीं से मिल सकता है इतने का, ऐसे कोई ऑनलाइन तो आपको मिलेगा नहीं क्योंकि ऑब्वियसली डिसकंटिन्यू हो चुका है। अब डिफरेंस की बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो बात करेंगे वो है, अगर आप एक कैमरा सेंट्रिक पर्सन है, I will say go for 12 pro. Better camera मिलता है आपको, लाइडार सेंसर मिलता है। Overall 12 Pro is a better phone for you if you want to go for a camera, and it's iPhone 12 Pro. And, uh, तो ये चीज़ आप कंसिडर कर सकते हैं। स्क्रीन वाइज देखेंगे दोनों की स्क्रीन सेम है, 12 pro की नॉच थोड़ी बड़ी है, 13 की नॉच थोड़ी कम है। That is not a very big deal to be honest. दोनों मैंने यूज़ करके देखे हैं और मुझे ऐसा नहीं लगता कि जिससे आपका गेम चेंजिंग एक्सपीरियंस होगा। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ एक टाई ब्रेकर है। इसके अलावा आते हैं बिल्ड क्वालिटी पे। बिल्ड क्वालिटी वाइज देखा जाए तो विदाउट अ डाउट मेरे हिसाब से 12 pro बेटर है। क्यों? क्योंकि एक तो स्टेनलेस स्टील मिलता है आपको फ्रेम्स के ऊपर, कंपेयरिंग 13 में जो मिलता है एल्यूमिनियम। और इसके अलावा मुझे पर्सनली थोड़ा बेटर लगता है यार उसकी होल्ड एंड ऑल, थोड़ा हैवी भी है but definitely feels more premium and very very good. 13 is not at all cheap but 12 Pro is definitely more premium. तो यहाँ पे 12 pro का एक एज आ जाता है। मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो है प्रोसेसर, जहाँ पे आपको 13 के अंदर मिलता है ए फिफ्टीन बायोनिक चिप और 12 pro में मिलता है ए फोर्टीन बायोनिक चिप। तो रैम थोड़ी सी ट्वीक्ड मिलेगी आपको 12 pro के अंदर, but processor is the main brain जो कि आपको 13 में बेटर मिलता है, which helps you get a longer, क्या मिलेगा आपको software support comparing to 12 pro. But हाँ यार देखो, to be honest I, 12 pro का जो ए फोर्टीन है ना और 13 का ए फिफ्टीन में आपको ऐसा कुछ डे टू डे पर, मतलब अगर आपका यूजेज रहता है ना नॉर्मल वाला, कोई ड्रास्टिक डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है। डेफिनेटली गेमिंग ज़्यादा करते हो, वो आपका, आ, मतलब फ़ोन का वर्क रेट ज़्यादा रहेगा तो आपको डेफिनेटली फील हो सकता है। बट हाँ Not at all right now क्योंकि दोनों बहुत बढ़िया है, आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो 12 प्रो को। बट हाँ, to be honest and to be fair 13 का प्रोसेसर इज़ बेटर। और वही चीज़ एक और बेटर आ जाती है, वो है बैटरी लाइफ। 13 की बैटरी यार थोड़ी सी ज़्यादा है 12 प्रो से, एंड मेरे को लगता है कि वो ओवरऑल एक बेटर बैटरी निकालेगा as compare to 12 pro. तो यार अगर आपका कंसिडरेशन ऐसा है कि यार मेरा डे टू डे यूजेज क्या है, नॉर्मल फ़ोन यूज़ करता हूँ मैं, बहुत super high task heavy task नहीं रहता मेरा, और मीडियम हैवी टास्क रहता है एक तरह से ये कह सकते हो, और आपको 3 कैमरे वाला फ़ोन चाहिए, प्रो एडिशन चाहिए, तो आप 12 प्रो पे जा सकते हो। अदरवाइज़ अगर आपको अगेन लेटेस्ट तो 14 आ चुका है, तो मतलब कम पुराना चाहिए तो 13 ले सकते हो। बट हाँ देखो 12 प्रो में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है टू बी ऑनेस्ट, और 12 pro is not at all a bad phone. मैं आपकी जगह होता ना तो मैं शायद 12 प्रो लेता, क्योंकि मेरे को ना कैमरा ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, प्लस एक प्रीमियम फील मिलती है, तो मतलब मेरे को ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो लगता है as compare to very high power, जो कि मुझे लगता नहीं है मैं इतनी कंज्यूम भी करूँगा, क्योंकि फोर्ट ए फोर्टीन भी काफ़ी पावरफुल है यार, काफ़ी पावरफुल है। लिटरली आपको आईपैड्स में भी ए फोर्टीन देखने को मिलता है यार, काफ़ी बढ़िया चल रहे हैं यार वो सारे आईपैड भी आज के टाइम में भी आप देखोगे तो, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और मुझे तो, मैं तो 12 प्रो कंसिडर करता मतलब over 13 in that case. तो यही था यार आज की वीडियो के अंदर, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो, Instagram फॉलो करना और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।